हेलो स्टूडेंट्स, मैं Megha balani आप सभी का वेलकम करती हूँ। तो दोस्तों, आपका ये जो Direct Indirect का जो आज लास्ट चैप्टर है, तो इससे पहले हमने क्या पढ़ा है हम उसको भी पढ़ेंगे, साथ ही साथ कुछ क्वेश्चंस थे जो आपके, उनके भी आंसर्स देंगे। भाई आप लोगों का एक कंसर्न है जो बहुत ज़्यादा मैंने देखा है कि मैम प्लीज़ एनसीईआरटी की बुक करवा दीजिए, करवा दीजिए। तो बिल्कुल करवाएंगे। आ, कुछ ही टाइम में मैं आपको बुक स्टार्ट करवा दूंगी और बुक हम ऐसे पढ़ेंगे, वन चैप्टर वन शॉट में कंप्लीट करेंगे। जिस चैप्टर की बात करेंगे उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन आंसर्स, उसका एक्सप्लेनेशंस, जितनी भी उनकी पोएम होंगी उन सभी को हम एक बार में ही कंप्लीट कर देंगे। वन शॉट लेंगे ताकि आपका भी एक बार में पूरा क्लियर हो जाए कि हाँ भाई क्या पढ़ना है, और उससे रिलेटेड हम क्वेश्चन आंसर्स भी कर लेंगे। तो बिल्कुल वो भी करेंगे, एनसीईआरटी करेंगे, उसकी तैयारी कर रहे हैं, बहुत ही जल्द आपके साथ वो सारी चीज़ें भी Share हो जाएंगी। तो Direct Indirect की अगर बात करें तो आज हमारा लास्ट चैप्टर है और लास्ट क्लास है हमारा, और लास्ट क्लास में हम क्या समझने वाले हैं, जो भी बाकी का बचा हुआ है, जैसे Let के साथ आप किस तरह से अपने सेंटेंसेस को फ्रेम करोगे, और साथ ही साथ और भी अलग-अलग किस किस टाइप के सेंटेंसेस आते हैं उनको देखेंगे। फिर हम करेंगे प्रैक्टिस, क्योंकि इतना सब कुछ जो पढ़ा है उसको समझना भी तो होगा कि भाई जितना भी इतना सब कुछ पढ़ा है उसमें से क्या समझ में आया है क्या नहीं आया है। तो एक प्रैक्टिस एक्सरसाइज करेंगे, उस प्रैक्टिस एक्सरसाइज से हमको समझ में आ जाएगा कि भाई कितना हमने समझा है और किस तरह से अगर आपके सामने एग्जाम में सेंटेंस आते हैं तो सबसे पहले आपका क्या काम करना है। क्योंकि देखो पढ़ तो लोगे, समझ में भी आ जाएगा, बाकी सारी चीज़ें भी हो जाएंगी, लेकिन अटेम्प्ट कैसे करना है उसके भी स्टेप्स आपको आने चाहिए। सेंटेंस आ गया और आप बिल्कुल ब्लॉक हो गए कि करना क्या है, किस तरह से करना है, तो उस चीज़ को समझेंगे कि कैसे आपको एक सेंटेंस दिखते ही उसका Direct से अगर Indirect बनाना है तो कौन-कौन से स्टेप आपको फॉलो करने हैं अपने माइंड में और देखना है कि भाई इसका किस तरह से बनेगा। ठीक है, तो बाकी का जो कुछ बचा था, जो जैसे कि Let की, Let से अगर स्टार्ट होते हैं तो Let की अगर कंडीशन देखें तो Let में हम थ्री टाइप के स्टेज, थ्री टाइप की कंडीशन देखते हैं कि अलग-अलग तरीके से Let हो यूज़ होता है। लेकिन एक चीज़ और समझनी है कि जो Let होता है वो होता है एक तरह से इंपेरेटिव सेंटेंस। इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं तो कुछ में कभी-कभी आपके इंपेरेटिव सेंटेंस जैसे रूल्स अप्लाई होंगे, जैसे हम आ, जो भी हमारे इन्वर्टेड कॉमाज हैं उनको हटा के हम क्या लगा देते थे, टू लगा देते थे। तो Let में भी हम टू लगा सकते हैं, या आगे देखेंगे कि किस किस तरीके से हम उसमें यूज़ करते हैं। तो देखो पहली चीज़ है कि अगर Let हो कैसे, एज अ ऑर्डर, अगर आपके सामने एन, एज एन ऑर्डर की तरह आपके सामने Let आता है कि जिसमें आपको ऑर्डर दिया जा रहा है किसी काम के संबंध में, क्योंकि देखो इंपेरेटिव सेंटेंस जो होते हैं वो क्या बताते हैं, किसी चीज़ के लिए या तो आप ऑर्डर देते हैं या एडवाइस देते हैं या सजेशन देते हैं, उसके संबंध में बताता है। तो हमको Let भी देखना है कि Let किस, किस तरह से कहा जा रहा है। अगर ऑर्डर की तरह कहा जा रहा होगा तो उसको लिखने का तरीका कुछ और होगा। अगर Proposal दिया जा रहा होगा, मतलब कि प्रस्ताव दिया जा रहा होगा, किसी चीज़ को करने के संबंध में प्रस्ताव दिया जा रहा होगा, तब हम कैसे यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है Wish या Desire, यानी कि इच्छा।
अगर आप किसी इच्छा को व्यक्त कर रहे हो, किसी इच्छा को बता रहे हो और लेट के साथ वो चीज़ यूज़ हो रही है, तब आप उसे कैसे करेंगे। तो वन बाय वन एक एक देखेंगे, उनके साथ सेंटेंस देखेंगे, किस तरह से फॉलो होता है उसको देखेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट देखते हैं, अगर let as an order use होता है, मतलब आप किसी को ऑर्डर दे रहे हैं कि भाई ये चीज़ कर दो, तो उसके संबंध में आपको क्या करना है। तो सबसे पहली बात यह होगी कि Direct में हमको क्या दिख रहा होगा, लेट दिखता होगा। अब लेट देखते ही आपको क्या करना है, आपको सेंटेंस का देखना है सेंस के सेंटेंस किस टाइप का है। अगर आपको ऑर्डर लगता है तो आप ऑर्डर वाले रूल्स लगाएंगे, अगर आपको Proposal लगेगा तो आप Proposal वाले रूल्स लगाएंगे, और अगर विश या डिज़ायर लगेगी तो वो रूल्स लगाएंगे। अब देखते हैं, पहले हम वन बाय वन देखते जाएंगे। फर्स्ट देखो क्या दे रखा है, I said to servant let the visitor come in. मैंने सर्वेंट से कहा कि विजिटर जो हैं उनको आने दो। तो यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, ऑर्डर दे रहे हैं सर्वेंट को कि भाई जो विजिटर हैं, जो घूमने आए हैं, उनको आने दो। तो यहाँ पे पहली चीज़ देखनी है कि लेट है, यस है, लेट है। आ, क्या फील आ रहा है, ऑर्डर आ रहा है, तो हम लगा देंगे ऑर्डर कहाँ पर, ये जो सेट टू है यहाँ पर हम क्या लगा देंगे, ऑर्डर लगा देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अब इन दोनों को हटाना है, इन्वर्टेड कॉमा और कॉमा को हटाना है, तो क्या लगाना है, अगर वहां पे हमें कुछ लगाना होगा तो हम क्या लगाएंगे, जैसे इन्वर्टेड कॉमा और कॉमा को हटाना है तो हम वहां लगाएंगे टू, क्योंकि इंपेरेटिव सेंटेंस के लिए हम एज अ कंजक्शन क्या लगाते हैं, टू लगाते हैं, ठीक है, टू लगा देंगे। बाकी क्या बचा, the visitor come in as it is हो जाएगा। हाँ, अगर यहाँ पे प्रोनाउन होता तो हम उसे चेंज करते, लेकिन प्रोनाउन नहीं है, सेंटेंस दे रखा है द विजिटर कम इन, हम एज इट इज लिख देंगे, ठीक है, क्लियर। अब कैसे बना <clears throat> इनको देखते हैं। अगर इसके सेंटेंस को देखें तो कैसे बना है, I order the servant to let the visitor come in. इस लेट को भी रखना है, लेट को नहीं हटाना है, लेट को रखना है, सिर्फ दोनों को जोड़ने के लिए हम क्या लगा देंगे, टू। कब, जब आपको ऑर्डर दिख रहा हो। एक और सेंटेंस देखते हैं, I said to अभिषेक, मैंने अभिषेक से कहा don't let the boys play in the field, बच्चों जो लड़के हैं उनको फील्ड में नहीं खेलने दो। अब ज़रूरी नहीं है ना कि आपका इंपेरेटिव सेंटेंस पॉजिटिव में ही हो, नेगेटिव भी हो सकता है। तो नेगेटिव के लिए हमने जब रूल देखे थे, नेगेटिव में जब इंपेरेटिव होता है तो आपको क्या लगाना होता है, अगर नेगेटिव होता है तो हम नेगेटिव में क्या लिखते थे, जैसे हमने वो सेंटेंस देखा डोंट प्लक द फ्लावर, तो वहां पर हमने डोंट लगाया था, तो उसके साथ क्या किया था हमने, जब कंजक्शन के लिए यूज किया था तो हमने लगाया था नॉट टू। सेम ऐसा ही हमें यहाँ पे करना है, इंपेरेटिव सेंटेंस है तो रूल्स भी वैसा ही लेंगे और लगा देंगे नॉट टू। लेकिन ऑर्डर के लिए अभी आगे जब आप देखोगे Proposal में या फिर आगे देखोगे किसमें, विश या डिजायर में, वहां पर एज ए इंपेरेटिव सेंटेंस की तरह वो रूल्स नहीं यूज हो रहे होंगे, वहां पर कुछ अलग तरीके से यूज होंगे। कैसे यूज होंगे वो देखेंगे अभी, ठीक है। तो अगर ऑर्डर है तब आपको एज अ कंजक्शन क्या लगाना है, टू लगाना है। कैसे, I said to अभिषेक, तो I said की जगह क्या ऑर्डर दे रहे हो ना, अभिषेक को ऑर्डर दे रहे हो कि भाई जो लड़के हैं उनको फील्ड में नहीं खेलने देना है, तो लिख देंगे आई ऑर्डर्ड अभिषेक, ऑर्डर्ड लगाना, ठीक है, ईडी, क्योंकि पास्ट है तो ईडी लगाना है। I ordered Abhishek not to let the boys play in the field. ठीक है, प्रोनाउन होता तो हम चेंज करते, लेकिन यहाँ प्रोनाउन नहीं दिया है, द बॉयज दिया है। द बॉयज जो है वो एक हमारे थर्ड पर्सन होते हैं, तो थर्ड पर्सन के लिए हम कोई चेंज नहीं करते, एज इट इज लिख देते हैं और एज इट इज लिख दिया। किस तरह से बना, I ordered Abhishek not to let the boys play in the field. Simple. Ordered के लिए ये रूल्स होता है कि ऑर्डर्ड लगाना होगा अगर आपको सेंटेंस से ऑर्डर लगता है, और कंजक्शन के लिए हमें क्या लगाना है, टू लगाना है। क्लियर। नेक्स्ट क्या है, अगर आपका लेट जो है किस तरह से बता रहा हो, किसी Proposal यानी कोई प्रस्ताव दिखा रहा हो, आपको कोई प्रस्ताव देने के संबंध में हो, तब हमें क्या करना है, तब हमें Example देखते हैं। Khushi said to me let us dance together. अब यहाँ पे आप किसको क्या दे रहे हो, Proposal दे रहे हो कि भाई प्रपोज कर रहे हो कि भाई आप मेरे साथ डांस करेंगे, तो यहाँ प्रस्ताव दिया जा रहा है, सामने वाले को पूछा जा रहा है कि भाई डांस कर लोगे। तो जब भी आपको Proposal दिया जाए तो आपको क्या करना है, दो चीज़ें ध्यान रखनी है। पहली चीज़, ये जो लेट है ये हट जाएगा। दूसरी चीज़, अब ये हट जाएगा तो ये दोनों जब हटेंगे तो कंजक्शन की तरह क्या यूज होगा, यहाँ पर यूज होगा दैट। ठीक है, दैट यूज करेंगे। प्रपोज लग रहा है, Proposal दिया जा रहा है तो प्रपोज्ड लगा देंगे, सेट टू की जगह क्या लगा देंगे, प्रपोज्ड लगा देंगे। ठीक है, आगे क्या देखा है, आगे दिख रहा है अस दे रखा है, एक प्रोनाउन है तो प्रोनाउन को चेंज करेंगे, कर देंगे, जिस तरह से देखा है उस तरह से कर देंगे। ध्यान क्या रखना है, एक बहुत अच्छी चीज ध्यान रखनी है इस सेंटेंस में जो हम बहुत बार गड़बड़ कर देंगे, वो क्या, ये जो अस है, अस क्या है, वी, फिर हम लिखते हैं अस, ठीक है, वी अस, और अब जैसे यहाँ पे ये क्या है, वी का फर्स्ट फॉर्म है और ये सब्जेक्टिव है, और ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट में है। तो अस क्या दे रखा है हमको, ऑब्जेक्ट में दे रखा है और फर्स्ट पर्सन है, तो फर्स्ट पर्सन जाएगा कहाँ पर, खुशी के पास गया। खुशी के पास गया तो खुशी क्या है, एक सिंगुलर है, लेकिन हमको यहाँ पे क्या लेना है, हमको तो इसका सब्जेक्टिव केस ही लेना है। तो वी का, अस का हम क्या लेंगे, सब्जेक्टिव केस वी लेंगे, क्योंकि यहाँ पर डांस जो है वी डांस टुगेदर कहा जा रहा है, तो यहाँ सब्जेक्टिव केस लेना है, नॉट ऑब्जेक्टिव केस, तो हम यहाँ लगा देंगे वी। ठीक है, वी डांस टुगेदर किस तरह से बना, Khushi proposed me that we should dance together. एक बात और ध्यान रखनी है, जब हम प्रपोज की बात करेंगे तो हमें लगाना होगा शुड। जब भी प्रपोज करोगे तो आप किसी को क्या कह रहे हैं, आप कह रहे हो, अब इस, इसको हिंदी में समझो। खुशी सेड टू मी, उसने, खुशी ने मुझसे कहा लेट अस डांस टुगेदर, चलो हम साथ में डांस करते हैं। उसने प्रपोज, Proposal दिया मुझे एक। तो अब क्या हुआ, अब हम जब उसका Indirect बनाएंगे, यानी हम क्या कर रहे हैं, खुशी ने कुछ कहा था, हम उसको एज इट इज बोला जा रहा है कि लेट अस डांस टुगेदर। ये किसने कहा था, खुशी ने कहा था। अब खुशी प्रपोज्ड मी, अब आप किसी और को बताओगे ये बात Indirect वे में, तो क्या बताओगे, Khushi propose me that we should dance together, क्योंकि अब वो क्या कह रही है, वी शुड डांस टुगेदर, कि हमें दोनों को साथ में डांस करना चाहिए। तो ये क्या हो गया, Indirect वे में। तो जब भी Proposal होगा तो आपको क्या करना है, शुड लगाना है। किस तरह से, जो भी आपका सब्जेक्ट दे रखा है अस, उसको हमने बना दिया वी, क्योंकि अस एक ऑब्जेक्टिव केस है, हमें बनाना है पहले सब्जेक्टिव केस में। तो वी, वी के बाद आ जाएगा शुड डांस टुगेदर। एक और सेंटेंस देखते हैं, उससे ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्या दे रखा है, He said to me let us purchase this house. उसने मुझसे कहा कि चलो ये हाउस जो है वो परचेज करते हैं। तो Proposal दिया है कि भाई उस हाउस को परचेज करने का यानी कि खरीदने का प्रस्ताव रखा है। तो क्या करेंगे, पहली चीज आपको देखना है कि भाई Let दे रखा है और उसमें फील आ रहा है क्या Proposal का, कि प्रस्ताव के संबंध में आ रहा है, ऑर्डर तो नहीं लग रहा है, प्रस्ताव लग रहा है। अगर प्रस्ताव लग रहा है तो लगा देंगे यहाँ पर प्रपोज्ड मी, उसके बाद क्या आ जाएगा that, Let को हम हटा देंगे। नेक्स्ट आ जाएगा अस का हम फिर से क्या बना देंगे वी, अस का हो जाएगा we, we should purchase this. गलती हम कहाँ कर देंगे, दिस हाउस को हम एज इट इज लिख देंगे। नहीं, हमको पता है जब भी हम चेंज करते हैं तो हमें क्या करना होता है, अगर हमारा टेंस चेंज हो रहा होता है तो जिस भी तरह के ये शब्द होते हैं टुमारो, यस्टरडे, दिस, तो उन सभी को हम क्या करते हैं चेंज करते हैं। तो दिस का बनता है दैट, तो लिख देंगे दैट हाउस. ठीक है, किस तरह से बना, he proposed me that we should purchase that house. Clear? तो जब भी प्रपोज होगा तो दो बातें ध्यान रखनी है, पहला तो Let हटेगा, कंजक्शन में दैट यूज करेंगे और साथ ही साथ क्या लगाएंगे, सब्जेक्ट लगाते ही हमें क्या लगाना होगा, शुड, क्योंकि प्रस्ताव दिया जा रहा है तो सामने वाले को कहा जा रहा है कि ये चीज करनी चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं अब हमारा विश और डिजायर यानी कि इच्छा। अगर आपकी इच्छा होगी तो क्या करोगे, किसी चीज़ की इच्छा बताओगे कि भाई मुझे ये चीज़ चाहिए थी या हमें यहाँ जाना चाहिए था। तो जब भी आप इच्छा के लिए कह रहे हो तो इच्छा में देखो चाहिए था आ रहा है, तो यहाँ भी हमें शुड लगाना होगा। किस तरह से, फर्स्ट सेंटेंस देखिए, she said let me talk to him, उसने कहा मुझे उससे बात करने दो। तो ये क्या है, इच्छा है, विश है उसकी बात करने की। Let me talk to him, मुझे उससे बात करने दो। तो आप बोल रहे हो, अपनी इच्छा बता रहे हो कि मुझे उससे बात करनी है, तो इच्छा है, ठीक है। इच्छा के लिए आपको क्या करना है, शी लगा देंगे। अब सेड, सेड की जगह क्या लगेगा, या तो विश्ड लगेगा या फिर डिजायर्ड लगेगा। विश्ड लगा दो, डिजायर्ड लगा दो, जो भी आपको लगता है, लेकिन क्या लगेगी वो आपकी थर्ड फॉर्म के साथ, क्योंकि यहाँ पे सेड दे रखा है, पास्ट है, तो हमें भी पास्ट का ही फॉर्म यूज करना है और हम लगा देंगे विश्ड या फिर डिजायर्ड। आगे क्या है, let me talk to him. अब ये जो दे रखे हैं इन्वर्टेड कॉमास, इनको भी हटा के हम क्या लगा देंगे, दैट लगा देंगे, और दैट के साथ क्या करेंगे, इस Let को भी हटा देंगे। बाकी की चीजें क्या बची, ये मी बचा है, मी क्या है, आई, आई का है ना ऑब्जेक्टिव केस, तो मी जाएगा कहाँ पर, शी के पास। शी क्या है, शी एक सब्जेक्टिव केस है, तो शी की तरह ही मी का भी क्या बनेगा, सब्जेक्टिव केस बनेगा और आई आ जाएगा। I talk to him, him क्या है, हिम एक ऑब्जेक्टिव केस है, किसका, ही का, और ऑब्जेक्टिव केस तो क्या रहते हैं, एज इट इज रहते हैं, वो कोई चेंज नहीं होते हैं, तो चेंज नहीं करेंगे। कैसे बना, I wished that she should talk to him. Wished लगा दिया क्योंकि हमें विश चाहिए था, इन दोनों को हटा के हमने दैट लगा दिया, Let हट जाएगा।
ये जो मी है, मी गया था किसके पास, इसके पास गया मी, तो मी बन गया शी की तरह, चेंज होके आ जाएगा she should talk to him. Clear. Next देखते हैं एक और सेंटेंस। देखिए, she said let him be my friend. अब नेक्स्ट देखो क्या है, वह कहता है, वह कहती है कि उसे मेरा फ्रेंड बनने दो। अब ध्यान देना यहाँ पे क्या है, विश कर रहे हैं तो यहाँ पे विश लगा देंगे, इन्वर्टेड कॉमास हटा के दैट लगा देंगे, ये लेट भी हट जाएगा। आगे क्या दे रखा है, हिम। हिम किसके लिए यूज होता है, हिम यूज होता है हमारे जो ही जो होता है, जो हमारा मेल होता है उसके लिए, यानी बॉय ऑय के लिए यूज होता है। तो हमको क्या करना है, ये जो हिम है, ये हिम हमको दे रखा है किसी का ऑब्जेक्टिव केस, और हमको क्या लेना है, हमें सब्जेक्टिव केस लेना है। तो हिम, हिम का सब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा, ही, तो हम यहाँ पे ही ले लेंगे, ठीक है। ही के बाद क्या आ जाएगा, शुड, क्योंकि हमें देखना है कि जब भी हम लेट की बात करेंगे तो शुड लगाएंगे, सिर्फ ऑर्डर को छोड़ के बाकी हमें शुड ही लगाना है। तो लगा देंगे she wished that he should be my. फिर से आ गया माई। माई क्या है, माई है हमारा आई की फैमिली का कौन सा पॉजेसिव केस, आई की फैमिली का है पॉजेसिव केस माई। तो क्या होगा, आई क्या है, फर्स्ट पर्सन है, और फर्स्ट पर्सन किससे चेंज होते हैं, सब्जेक्ट से। तो ये माई जाएगा इस सब्जेक्ट के पास, शी के पास। तो हमको शी का भी क्या लेना पड़ेगा, शी का भी पॉजेसिव केस लेना पड़ेगा। और शी का पॉजेसिव केस क्या होता है, हर, हम लगा देंगे हर, हर फ्रेंड, ठीक है। She wished that he should be her friend. Clear. तो क्या करना है, जब भी आपको लेट दिखेंगे तो लेट में आपकी तीन कंडीशन होंगी। एक होगा आपके लिए ऑर्डर या कमांड दे रखा होगा, दूसरा आपको दे रखा होगा क्या, दूसरा दे रखा होगा आपको आ, किसी का विश या डिजायर दे रखा होगा, और तीसरा दे रखा होगा Proposal. ऑर्डर में तो क्या करना है, सारे इंपेरेटिव वाले रूल्स ही यूज करने हैं। लेट को हटा के टू लगा देंगे और सेट टू की जगह हम क्या लगा देंगे, ऑर्डर्ड। क्लियर। नेक्स्ट क्या था, अगर Proposal है तो Proposal में किसी को प्रस्ताव दे रहे हो तो प्रपोज्ड लगा देंगे, जो भी हमारी रिपोर्टिंग वर्ब है। दैट लगा के आप किसी को प्रपोज कर रहे हैं, Proposal दे रहे हैं, तो आपको वो करना चाहिए, उसके संबंध में इनडायरेक्टली बोला जा रहा है, तो आप उसमें शुड को यूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद जो हमारा विश या डिज़ायर है उसमें भी सेम वही चीज़ है, आप अपनी इच्छा बता रहे हो तो सामने वाले को बता रहे हो कि मुझे ये करना चाहिए, ये मुझे करना चाहिए था, तो इस संबंध में भी आपको क्या करना है, शुड ही यूज़ करना है। कंजक्शन जो लगाने हैं वो दैट लगाना है, लेट को हम हटा देंगे। क्लियर। तो ये हो गया लेट, जो हमने हमारा एक पॉइंट रह गया था। एक और पॉइंट रह गया है, वो एक पॉइंट क्या है कि जब मान लो आपके सामने सेंटेंस कैसा हो, सर और मैम से यूज हो रहा हो, अगर आपके सामने सर दे रखा हो या Madam दे रखा हो, तब आप कैसे यूज करोगे, यानी रिपोर्टेड जो स्पीच है ना उसमें फर्स्ट फर्स्ट आपको सर दे दे या फिर Madam दे दे, तब क्या करना है। तब बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ईजी है, लेकिन हाँ एग्जाम में इसी टाइप की चीज़ें, जो छोटी सी चीज़ें आपको चेंज करके दे देंगे और वहीं हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि करना क्या है। तो देखो करना क्या है, he said sir I have bought my book.
I have I have brought my book, यानी कि क्या कह रहे हैं सर, मैंने अपना जो है बुक खरीद लिया है। अब यहाँ पे जो बॉय है, जो स्टूडेंट है, वो बता रहा है कि मैंने अपना बुक खरीद लिया है। तो पहली चीज़ क्या देखनी है कि भाई सर दे रखा है। सर देखते ही हमें समझ में नहीं आएगा, हमारा सर चकरा जाएगा कि करना क्या है। तो करना ये है कि जहाँ भी आपको सर या मैडम दिखता है वहाँ आप लगा देंगे रिस्पेक्टफुली। इस सर या मैडम को हटा के क्या लगा देंगे, रिस्पेक्टफुली, क्योंकि हम सर या मैम को रिस्पेक्ट के साथ कहते हैं तो रिस्पेक्टफुली लगा देंगे, ठीक है। He said sir I have bought my book, तो हम लगा देंगे पहली चीज कि आप लगाएंगे रिस्पेक्टफुली। दूसरी चीज क्या दे रखी है, he said दे रखा है, पास्ट टेंस में दे रखा है। तो पास्ट टेंस में जब भी होगा तो हमें क्या करना है, हमें चेंज करना है टेंस वाइज, क्योंकि बाकी का सेंटेंस देखो तो बाकी का सेंटेंस तो क्या है, सिंपल दे रखा है ना, उसमें कोई भी क्वेश्चन नहीं किया जा रहा है, कोई भी इंपेरेटिव सेंटेंस नहीं है। तो अगर बाकी का सेंटेंस हमें सिंपल दे रखा है तो हमें चेंज करने होंगे टेंस वाइज। कब, जब आप रिपोर्टिंग वर्ब देखो किसमें है, हमारी पास्ट में। तो करना क्या है, इस सर या मैम की जगह लगा देंगे रिस्पेक्टफुली। बाकी की चीज क्या देखो, I have brought my book, तो क्या क्या चेंज करने हैं, एक तो आई दे रखा है, हमारा फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन जाएंगे ही के पास, तो ही ले लेंगे। Have they रखा है, हैव क्या होता है, प्रेजेंट में बात होती है, प्रेजेंट परफेक्ट में, तो प्रेजेंट परफेक्ट चेंज होता है पास्ट परफेक्ट में, तो पास्ट परफेक्ट में चेंज कर देंगे और बन जाएगा हैड। ब्रॉट तो हमें दे ही रखा है थर्ड पर, थर्ड फॉर्म, तो थर्ड फॉर्म रहने देंगे। माई क्या है, पॉजेसिव केस है, किसका, आई का, तो आई का पॉजेसिव केस है, तो हमें भी क्या करना है, पॉजेसिव केस ही लेना है, लेकिन पहले जाना पड़ेगा फर्स्ट पर्सन जो हमारा सब्जेक्ट है उसके पास, तो जाएंगे ही के पास, और ही के पास जाते ही क्या हुआ, ही का भी हमें क्या उठाना पड़ेगा, उसका भी हमें उठाना पड़ेगा पॉजेसिव केस। तो ही का पॉजेसिव केस क्या होगा, ही, हिम, हिज, तो हिज उठा देंगे, क्योंकि शी जो होता है उसका तो दोनों का हर ही रहता है, चाहे उसका ऑब्जेक्टिव केस ले लो चाहे उसका पॉजेसिव केस ले लो, दोनों ही सेम होता है। ही का चेंज होता है, ही का जो ऑब्जेक्टिव केस होता है वो हिम होता है और पॉजेसिव केस होता है हिज, तो हम ले लेंगे हिज बुक। देखते हैं कैसे बनेगा। He said respectfully that he had bought his book, ठीक है, और क्या हुआ, हैड लगा दिया हमने, सिंपल। बाकी का जो ब्रॉट है वो एज इट इज दे रखा है, क्योंकि थर्ड फॉर्म लेनी लेनी थी और थर्ड फॉर्म ऑलरेडी दे रखी थी, क्योंकि प्रेजेंट हम प्रेजेंट परफेक्ट और पास्ट परफेक्ट दोनों में हम वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज करते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं, आगे क्या है, एक और सेंटेंस देखते हैं। यहाँ मान लो अगर सेड की जगह सेड टू होता तब क्या लिखते आप, तब हम लिखते टोल्ड, ठीक है। तो दोनों तरह से सोचिए कि अगर सेड होगा तो हम सेड ही लिखेंगे, सेड टू हो जाएगा तो हम टोल्ड लगाएंगे, क्योंकि सेंटेंस तो सिंपल ही है, सेंटेंस में कोई चेंज नहीं है। हाँ, अगर इंट्रोगेटिव होता, अगर हेल्पिंग वर्ब से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा होता, इंपेरेटिव होता या एक्सक्लेमेट होता, तो हम थोड़े से चीज़ें को चेंज करते हैं, लेकिन सिंपल सेंटेंस दे रखा है तो हम सेड की जगह सेड लगाएंगे, और अगर सेड टू दे रखा है तो टोल्ड लगा देंगे। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। The student said to the teacher, madam may I come in.
अब ध्यान देना इस सेंटेंस में क्या दे रखा है, इस सेंटेंस में आपके साथ दो से दो चीज़ें कवर हो जाएंगी आपकी। पहली चीज़ तो क्या कवर हो रही है, पहली चीज़ तो हो रही है तो मैडम आगे, तो मैडम आते ही हमें क्या लगाना है, रिस्पेक्टफुली लगाना है, ठीक है। अब सेंटेंस देखो किस टाइप का है, सेड टू दे रखा है, दैट मीन्स पास्ट दे रखा है, पास्ट दे रखा है तो हमको क्या करना होगा, हमें चेंज करना होगा, ठीक है, टेंस वाइज चेंज करेंगे। But may I come in और क्वेश्चन मार्क लगा है, दैट मीन्स ये क्या है, ये एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, साथ ही साथ क्या है, हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट हो रहा है। तो छोटी छोटी चीज़ें आपको देखनी है, सेंटेंस को ठीक से ध्यान से देखना। सेंटेंस बहुत बड़ा नहीं आएगा, बहुत ही सिंपल आएगा, बस उसमें कोई चीज़ एक के साथ दो मिक्स करके दे देंगे। अब जैसे यहाँ पे क्या कर दिया, यहाँ पे मैडम भी लगा दिया, जैसे ही मैडम लगा दिया हमारा माइंड उस तरफ जाएगा कि भाई मैडम लिखा है, हमको सेंटेंस बनाना है, लेकिन हम सेंटेंस का टाइप नहीं देखेंगे कि सेंटेंस का टाइप कौन सा है। मे आई कम इन दे रखा है, हेल्पिंग वर्ब पहले दे रखी है, मॉडल वर्ब जो है ये भी हमारी हेल्पिंग वर्ब ही होती है, तो ये पहले दे रखी है। और क्वेश्चन किया जा रहा है कि मैम क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, परमिशन ली जा रही है। तब आपको ध्यान रखना है कि अब भाई हेल्पिंग वर्ब वाले रूल्स लगेंगे, इसमें क्या लगेंगे, यहाँ पे लग जाएगा आस्क्ड, ठीक है, आस्क लग जाएगा। और साथ साथ में क्या लगेगा, जब दोनों ये इन्वर्टेड कॉमास हटेंगे तो यहाँ लग जाता है इफ, इफ लगता है ना, तो इफ लगेगा, आस्क लगेगा। बाकी की चीजें क्या है, एक और चीज थी जब भी हम इंट्रोगेटिव में बात करते थे कि अगर क्वेश्चन इंट्रोगेटिव में है तो हमको बनाना पड़ेगा उसको असर्टिव सेंटेंस में, मतलब कि सिंपल सेंटेंस बनाना है, ठीक है, बना देंगे। साथ ही साथ क्या दे रखा है, एक और चीज दे रखी है भाई, मे दे रखा है। मे का हमने देखा था कि मे का हमें क्या लगाना पड़ेगा, माइट, इसका पास्ट यूज करना पड़ेगा और माइट। कितनी सारी एक ही सेंटेंस में इतनी सारी चीजें कवर हो गई आपकी। एक तो आपका जो भी क्वेश्चन है वो हो गया, दूसरा आपका मॉडल भी यूज हो गया कि मॉडल की तरह भी आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं, तब आपको क्या यूज करना है, ठीक है। तो कैसे बनेगा, the student asked the teacher if respectfully. अब क्या करना है, सेंटेंस को सिंपल बनाना है, तो सिंपल बनाने के लिए सब्जेक्ट को पहले लेंगे, तो आई जाएगा किसके पास, इसके सब्जेक्ट के पास। तो रिपोर्टिंग वर्ब में जो सब्जेक्ट है वो कौन है, द स्टूडेंट, एक स्टूडेंट की बात हो रही है, तो क्या लिख देंगे हम, स्टूडेंट जो है वो ही शी कोई भी हो सकता है, आप ही लगा दीजिएगा, ही कम इन। अब ही के बाद क्या लगाएंगे, ही माइट, क्योंकि अब हमें हेल्पिंग वर्ब लगानी है, he might come in, simple. अब देखो कैसे बना है, the student asked the teacher respectfully if, ठीक है, रेस्पेक्टफुली पहले लिख देना, उसके बाद इफ लगाना, respectfully if he might come in, क्योंकि यहाँ पे भी हमने रेस्पेक्टफुली के बाद लगाया है दैट, तो आपको रेस्पेक्टफुली लिखना है उसके बाद, क्योंकि क्या कर रहे हो आप, कोई भी चीज़ रेस्पेक्ट के साथ बोल रहे हो, जैसे ऑर्डर्ड होता है, प्रपोज्ड होता है, वैसे ही रेस्पेक्टेड होता है, ऐसे ही रेस्पेक्टफुली होगा। क्लियर? तो आपको इस तरह से सेंटेंस को देखना है और बनाना है।
ये थोड़ा सा है बहुत सिंपल, लेकिन हम यही गलती कर देते हैं, हम सेंटेंस का टाइप नहीं देखते हैं और बनाना शुरू कर देते हैं। क्लियर? अब हमने क्या-क्या समझ लिया था उसको एक बार समराइज कर लेते हैं, उसके बाद हम प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। प्रैक्टिस के बिना कोई चीज़ ठीक से नहीं होती है। तो मैं अगर पूरी अब तक जो हमने पढ़ा है उसको अगर एक उसका ब्रीफ लें कि भाई कितना था, क्या-क्या पढ़ा था, तो पहली चीज़ हमने पढ़ी थी, अगर आपका सेंटेंस जो है अगर सिंपल हो, ठीक है, सिंपल यानी कि असर्टिव हो, ना ही वो किसी टाइप का हो, ना वो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस हो, ना ऑप्टेटिव हो, ना फिर इंपेरेटिव हो, ना क्वेश्चन वाले हो, कुछ नहीं हो, सिर्फ सिंपल सेंटेंस हो, तब हमें क्या करना है, तब हमें टोल्ड लगाना होता है और हमें कंजक्शन में क्या लगाना होता है, दैट लगाना होता है। रिपोर्टिंग वर्ब को देखना होता है कि रिपोर्टिंग वर्ब कौन सी है। अगर रिपोर्टिंग वर्ब आपकी प्रेजेंट या फिर फ्यूचर में होगी तब तो टेंस में चेंज नहीं होगा, पास्ट में होगी तो हमें चेंज करना होता है। यही देखा था हमने, टेंस वाइज हमको चेंज करना आ गया। लेकिन अगर प्रेजेंट या फ्यूचर में होगी तो प्रोनाउंस जरूर चेंज होंगे, प्रोनाउंस कोई गड़बड़ मत करना, प्रोनाउंस जरूर चेंज होंगे। साथ ही साथ जो आपके वर्ड्स दे रखे होते हैं, दिस दे रखा होता है, टुमारो दे रखा होता है, यस्टरडे दे रखा होता है, टुडे दे रखा हो, टुनाइट दे रखा हो, ये सारे वर्ड्स अगर दे रखे होते हैं तो ये भी चेंज होते हैं, भले टेंस में चेंज ना हो लेकिन ये सारी चीज़ें चेंज होती है। क्यों? क्योंकि जो भी हम बात बोल रहे हैं जब वो दूसरे के द्वारा बोली जाती है तो वो बात पहले हो चुकी होती है, पास्ट की होती है, इसलिए हमें सारे वर्ड्स जो यूज़ करने होते हैं वो पास्ट से रिलेटेड यूज़ करने होते हैं। ठीक है, तो पास्ट यूज हो जाता है। दूसरी चीज़ क्या थी, हमने इंट्रोगेटिव सेंटेंस देखे। तो इंट्रोगेटिव में दो टाइप के थे, एक हमारे हेल्पिंग वर्ब वाले होते हैं, एक हमारे डब्ल्यू एच वर्ड वाले होते हैं। तो जब हेल्पिंग वर्ब वाले होते हैं तो हमें क्या करना होता है, जो रिपोर्टिंग वर्ब है उसमें आस्क लगाना होता है और साथ ही साथ क्या करना होता है, कंजक्शन के रूप में हमें इफ को यूज करना होता है। क्वेश्चन है इसलिए इसको सिंपल सेंटेंस बनाना होता है। सेम एज इट इज ऐसा ही हमको डब्ल्यू एच वर्ड के लिए करना है, लेकिन बस करना क्या है, जब हम इफ लगाते हैं as a conjunction W H word में हमें डब्ल्यू एच वर्ड को ही एज अ कंजक्शन यूज करना है। क्लियर? नेक्स्ट आगे क्या देखा था हमने कि भाई इंट्रोगेटिव हो गए, अब आते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस। तो इंपेरेटिव सेंटेंस में क्या करना है, पहचान कैसे करोगे कि मेन वर्ब से स्टार्ट हो रहे होंगे आपके सेंटेंस और कंजक्शन में आप क्या यूज करोगे, टू यूज करोगे। इंपेरेटिव सेंटेंस की बात हो गई। उसके बाद आता है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। एक्सक्लेमेटरी में क्या होता है, आप अपने इमोशंस बताते हो स्ट्रांगली। जब स्ट्रांगली इमोशंस बताओगे तो जैसा आपको इमोशन लगता है, सैड हो तो लगे, लिख देंगे एक्सक्लेमेट विथ सॉरो, अगर आप बहुत खुश हो तो लिख देंगे एक्सक्लेमेट विथ जॉय, अगर आपको किसी से सरप्राइज हो रहे हो तो लिख देंगे एक्सक्लेमेट विद सरप्राइज। एक्सक्लेमेट लिखना है, ठीक है, ईडी लगाना है, इसकी चीज की गलती मत करना कि एक्सक्लेम एक्सक्लेमेट लिख दो, ठीक है, एक्सक्लेमेट लिखना है। ये हो गया हमारा एक्सक्लेमेटरी। उसके बाद था ऑप्टेटिव सेंटेंस, जिसमें हम क्या करते हैं, किसी को दुआ करते हैं, किसी को बद दुआ भी करते हैं, दोनों चीज़ें करते हैं। तो जब भी आप किसी को विश करते हो, किसी को दुआ देते हो, तब आपको क्या करना है, आपको सेंटेंस में मे दिखेगा। कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको सेंटेंस में मे ना दिखे, ज़रूरी नहीं है आपको मे दिखे, आपको नहीं भी दिख सकता है। तो अगर दिखे ना दिखे, आपको देखना है सेंटेंस का फील कैसा है, सेंटेंस क्या बोल रहा है। अगर आपको सेंटेंस से लगता है कि उसमें विश दिख रहा है, वो आपको जब भी आप सेंटेंस पढ़ोगे आपको खुद से ही फील हो जाएगा कि हाँ भाई यहाँ पे कोई चीज़ को विश कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर विश लग रहा है, प्रेयर लग रहा है तो प्रेयर लगा देंगे, विश लग रहा है तो विश लगा देंगे। कर्स्ड यानी कि किसी को अभिशाप दे रहे हो, किसी के लिए बदुआ दे रहे हो, तब भी आप उसका कर्स्ड का कर्स्ड लगा सकते हो। इस तरह से लगाना है और उस सेंटेंस को क्या करना होगा, सब्जेक्ट को पहले लेना होगा, मे का बन जाएगा माइट। अगर आपको नहीं दे रखा होगा मे तो भी हमें अंडरस्टूड है कि हमें मे का क्या बनाना है, माइट बनाना है। सेंटेंस में ज़रूरी नहीं लिखा हुआ हो, आपको अगर नहीं लग रहा है कि भाई इस सेंटेंस से हम किसी को विश कर रहे हैं या किसी को प्रे कर रहे हैं तो आप मे का माइट बनाओगे, चाहे वो सेंटेंस में दे रखा हो या नहीं दे रखा हो। क्लियर? तो अब तक इतनी सारी चीज़ें हो गई थी। Sir Madam वाला भी हमने देख लिया, सर या Madam होंगे तो रेस्पेक्टफुली के बाद हम कंजक्शन लगाएंगे दैट और उसके बाद यूज़ करेंगे। Let से हमने देख लेते ऑर्डर, प्रपोज, ये सारी चीज़ें होती हैं। अब करते हैं हमारी प्रैक्टिस। प्रैक्टिस कैसे करनी है, मैं आपके सामने सेंटेंसेस दूंगी, आपको वीडियो को पॉज करना है, लेकिन पॉज करने से पहले मैं कुछ टिप्स दूंगी, उस टिप्स को समझ लेना, उस टिप्स को समझ के अपने सेंटेंसेस लिखना, उसके बाद फिर से वीडियो को प्ले करना और देखना अपने आंसर्स को कि हमने कितना सही किया है, कहाँ हमसे गड़बड़ हो रही है। जहाँ आपसे गलती हो रही होगी वही आपका वीक पॉइंट है, उस पर वर्क करो, उस चीज़ की प्रैक्टिस करो तो आप बेटर हो जाओगे। ठीक है, तो देखिए अगर हम सेंटेंस देखें कि सेंटेंस कौन से हैं, ये इतना सारा जो मैंने पढ़ा दिया है जो Direct Indirect का, उसको अब एग्जामिन करने का टाइम आ गया, देखो कि कितना हमको आता है। तो देखिए फर्स्ट दे रखा है, his father said to him why did you misbehave, उसके पापा ने कहा कि तुम मिसबिहेव क्यों कर रहे हो। नेक्स्ट है you said to me you may go, तुमने मुझसे कहा तुम जाओ। Raju said to him will you go to Jaipur, he said to me my God you have cut your finger. The saint मतलब कि संत जो होता है उसके लिए the saint said God save you, भगवान तुम्हें तुम्हारी रक्षा करे, भगवान तुम्हें सेव रखे। अब यहाँ पे देखो सेंटेंस, जब भी आप सेंटेंस देखोगे पहली चीज क्या करनी है, ये तो चलो सेंटेंस दे रखे हैं, आपको सबसे पहले क्या करना है जब भी आपके सामने कोई भी सेंटेंस हो, पहला स्टेप स्टेप क्या करना है, पहला स्टेप करना है रिपोर्टिंग वर्ब देखनी है। ठीक है, पहली चीज देखनी है रिपोर्टिंग वर्ब। रिपोर्टिंग वर्ब कैसी है, अगर रिपोर्टिंग वर्ब आपकी प्रेजेंट में है, पास्ट में है, फ्यूचर में है, उसके आ, आगे आप डिसीजन लेना कि हाँ भाई प्रेजेंट में है तो मुझे क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ प्रोनाउन में चेंज होंगे या फिर ऐसे वर्ड्स जो होंगे जो पास्ट को बताते होंगे उनको मुझे चेंज करना है, बाकी मुझे कुछ किसी को कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। सेम फ्यूचर में भी यही करना है, लेकिन पास्ट आ जाता है तो आपको टेंस वाइज भी आगे प्रिपेयर रहना है। ठीक है, पहला पॉइंट ये था। दूसरा आपको क्या देखना है, दूसरा देखना है कि सेंटेंस कौन से टाइप का है।
ठीक है, सेंटेंस का टाइप देखना है कि सेंटेंस किस टाइप का, क्योंकि तभी हम डिसीजन लेंगे ना कि आगे उसका Direct से Indirect कैसे बनाना है। सेंटेंस अगर इंट्रोगेटिव है तो उसके रूल्स अलग होंगे, फिर अगर उसके अकॉर्डिंग अगर एक्सक्लेमेटरी होंगे तो उसके चेंज अलग होंगे, इंपेरेटिव होंगे तो उसके अलग होंगे। तो आपको ये काम करना है कि सेंटेंस का टाइप देखना है। ये स्टेप फॉलो करोगे तो गलती नहीं होगी, आप ऐसा भी नहीं होगा क्योंकि इससे आपका टाइम भी बचेगा। क्योंकि क्या करते हैं हम कई बार सेंटेंस पूरा फ्रेम कर देंगे, Direct से Indirect बना देंगे, बाद में आपको एकदम से रियलाइज होगा अरे ये तो प्रेजेंट था, प्रेजेंट में तो करना ही नहीं है टेंस वाइज चेंज। फिर आप उसे कट करेंगे, फिर से बनाएंगे तो उसमें आपका टाइम भी वेस्ट होगा। तो पहली चीज़ करनी क्या है, आपको सबसे पहले देखना ही है कि रिपोर्टिंग वर्ब कैसी है, प्रेजेंट में है, पास्ट में है, फ्यूचर में है। दूसरा आपको देखना है सेंटेंस का टाइप कौन सा है, क्योंकि जैसा सेंटेंस का टाइप होगा उसके रूल्स भी चेंज हो जाएंगे, तो वैसा हमें बनाना है। ठीक है, दो चीज़ें देखनी है। तीसरा चीज़, जो तीसरी चीज़ है वो हाईलाइट करने हैं आपको प्रोनाउंस। ठीक है, आपको प्रोनाउंस देखने हैं। प्रोनाउंस जितने भी होंगे उन सभी को उनके अकॉर्डिंग चेंज करना है, फिर चाहे उसका पॉजिटिव केस हो, उसका सब्जेक्टिव हो, ऑब्जेक्टिव हो, जैसा भी हो, उन सभी को चेंज करना है। अगर ये तीन स्टेप फॉलो कर लोगे तो आप इजीली अपना सेंटेंस बना पाओगे। ठीक है, अब आपके सामने सेंटेंस दे रखे हैं, वीडियो को पॉज कर देना और बनाना शुरू करना। मैं थोड़ा सा साइड हो जाती हूँ। ठीक है, आई होप आप सभी ने अच्छे से सेंटेंस बना लिए होंगे। अब देखो मैं आपको बताती हूँ कि अगर मैं सेंटेंस को देखते ही कैसे करूँगी। पहले चीज आपको कैसे अटेम्प्ट करना है, he his father said to him why did you behave, why did you misbehave. पहली चीज पास्ट में दे रखा है, अच्छा चेंज करना है टेंस वाइज, ओके। दूसरा चीज सेंटेंस का टाइप देखना है। सेंटेंस का टाइप है इंट्रोगेटिव, और इंट्रोगेटिव में भी कौन सा है, डब्ल्यू एच वर्ड। आप अपने पेंसिल से ही वहीं हाईलाइट करते जाना, डब्ल्यू एच वर्ड है। बनाने से पहले अपने माइंड में एक पिक्चर बना लेना कि भाई ऐसे ऐसे चेंज होने वाला है। ठीक है, डब्ल्यू एच वर्ड है तो कंजक्शन में डब्ल्यू एच वर्ड लगाना है। सिंपल सेंटेंस को सिंपल बनाना है तो हमें सब्जेक्ट को उठा के पहले लाना पड़ेगा। तीसरा चीज आपको ये भी चीज देखना है कि भाई टेंस वाइज कैसे चेंज होना है, आपको टेंस वाइज भी देखना है। तो टेंस इसमें यूज हो रहा है, एक तो यूज हो रहा है पास्ट, क्योंकि डिड यूज हो रहा है ना, तो पास्ट सिंपल में यूज होता है डिड। तो पास्ट कैसे बनता है, पास्ट परफेक्ट से बनेगा। और परफेक्ट के लिए रूल्स क्या लगेंगे, हैड लगता है और वर्ब की क्या लगेगी, थर्ड फॉर्म। तो हैड लगा देंगे और वर्ब ये दे रखी इसकी लगा देंगे थर्ड फॉर्म। ठीक है, इस तरह से बना देंगे। दूसरे वाले में क्या है, you said to me you may go, may दे दिया भाई, मे का हमने देखा था, मे का हम क्या बनाते हैं, माइट बनाते हैं। बाकी सेंटेंस जो है वो सिंपल है, सिंपल है लेकिन पास्ट में भी दे रखा है, तो हम बना देंगे टोल्ड लगा देंगे यहाँ पर। यहाँ भी हम क्या करेंगे, यहाँ हम आस्क लगाएंगे, यहाँ लगा देंगे टोल्ड, इन दोनों को चेंज करके लिख देंगे दैट। यू मे दे रखा है तो मे का बन जाएगा माइट, और यू है तो यू चेंज होगा किसके पास जाके, मी के पास। प्रोनाउंस है, चेंज करना है, ध्यान रखना। यू चेंज होगा मी के अकॉर्डिंग। तो मी क्या है, एक ऑब्जेक्टिव केस है, लेकिन हमें क्या लेना है, सब्जेक्टिव, तो हम लगा देंगे आई माइट गो। ठीक है, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है Raju said to him why you go to Jaipur. अब ये भी क्या है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, बट कौन सा वाला है, हेल्पिंग वर्ब वाला है। तो हेल्पिंग वर्ब वाला है तो कंजक्शन क्या लगा देंगे, इफ लगा देंगे, और सेड टू की जगह क्या लगा देंगे, आस्क्ड लगा देंगे। साथ ही साथ क्या है भाई, देखो पास्ट में ना तो हमको टेंस वाइज भी चेंज करना है, तो वो भी करना है। कैसे करेंगे, ये जो यू है ये जाएगा हिम के पास। हिम क्या दे रखा है, एक ऑब्जेक्टिव केस दे रखा है, किसका, ही का, लेकिन हमको यू का क्या लेना है, सब्जेक्टिव केस लेना है, तो हम ही का क्या ले ले, हिम का ही ले लेंगे सब्जेक्टिव केस। ही विल का क्या बन जाता है, वुड। हमने फ्यूचर की बात की थी कि विल और शैल क्या बन जाते हैं, वुड और शुड बन जाते हैं, तो he would go to Jaipur. Clear. Next देखो, he said to me my God you have cut your finger. My God आ गया, क्या दे रखा है यहाँ पर, दे रखा है आपने कुछ चीज कट कर दी तो उसके लिए सरप्राइज हो रहे हो और कह रहे हो कि भाई तुमने क्या कर दिया। तो सेंटेंस के बीच में इस तरह के वर्ड्स आते हैं, हमने किसमें देखे थे, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस देखे थे। तो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में हम क्या लगाएंगे, ही इस सेड टू की जगह क्या लगा देंगे, एक्सक्लेमेट विथ किसके साथ, सरप्राइज, क्योंकि उसने कट कर दिया, सौरो नहीं, दुख की बात नहीं, आप एकदम से उसको माय गॉड कह के आप क्या कर रहे हो, सरप्राइज हो रहे हो, तो लिखेंगे एक्सक्लेमेट विद सरप्राइज मी। अब यहाँ पे आप मी लगाना चाहो तो भी ठीक है, नहीं लगाओगे तो भी ठीक है, क्योंकि अंडरस्टूड है कि आपके बारे में बात हो रही है। सरप्राइज, अब यू, यू जाएगा इसके पास, मी के पास। मी क्या है, आई का ऑब्जेक्टिव केस है, और हमें क्या करना है, हमें यू का लेना है, हमें आई जो मी है उसका सब्जेक्टिव केस लेना है, तो मी का सब्जेक्टिव केस क्या ले लेंगे, आई ले लेंगे। अब साथ ही साथ देखोगे भाई टेंस कौन सा है, टेंस दे रखा है हैव, और हैव में हम क्या लगाते हैं, हैव प्रेजेंट है तो हम लेंगे प्रेजेंट की जगह पास्ट, तो पास्ट परफेक्ट में क्या लेते हैं, हैड लेंगे। तो हैड कट योर, इस चीज का भी ध्यान रखना, प्रोनाउंस है तो योर क्या है, योर एक पॉजेसिव केस है, तो पॉजेसिव केस किसका है, यू का। यू क्या होता है, रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट से चेंज होता है। जाएंगे इस मी के पास, मी क्या है, आई की फैमिली का है, तो आई की फैमिली का ऑब्जेक्ट पॉजेसिव केस क्या होगा, आई मी माई, हम ले लेंगे माई, माई फिंगर। ठीक है, नेक्स्ट देखो, the saint said God save you. अब यहाँ पे जो संत है वो क्या कह रहे हैं, तुम्हें भगवान जो है तुम्हारे, तुम्हें रक्षा करे, तुम्हें सेव रखें। पहली चीज देखो एक्सक्लेमेशन मार्क दे रखा है, बिल्कुल दे रखा है। कौन सा सेंटेंस है ये, ऑप्टेटिव सेंटेंस है, क्योंकि क्या कर रहे हैं, किसी के लिए प्रे कर रहे हैं, तो प्रे के लिए क्या कर देंगे, प्रेड लगा देंगे यहाँ पे। अब यहाँ पे मे नहीं दे रखा है तो आपको पहचानना होगा भाई सेंटेंस किस टाइप का है। सेंटेंस जो एक्सक्लेमेटरी जो एक्सक्लेमेशन जो मार्क होते हैं वो दो तरह के सेंटेंस में आएंगे, एक तो आएंगे आपके एक्सक्लेमेशन मार्क में और दूसरे आएंगे आपके ऑप्टेटिव सेंटेंस में। तो ये ऑप्टेटिव सेंटेंस है, ऑप्टेटिव सेंटेंस में मे नहीं दे रखा है तो आपको अंडरस्टूड होना चाहिए कि यहाँ पे मे है, तो आपको गॉड जो है आपका सब्जेक्ट पहले लेना पड़ेगा, क्योंकि जितने भी सेंटेंस है, चाहे वो एक्सक्लेमेटरी हो, आपके इंपेरेटिव हो या आपके ऑप्टेटिव हो, चाहे इंट्रोगेटिव हो, आपको सभी को लास्ट में Direct बना से Indirect बनाते समय आपको उसको सिंपल Assertive Sentences में बनाना होता है। तो क्या बन जाएगा, ये जो गॉड है ये गॉड आ जाएगा, उसके बाद हम लगा देंगे मे का past form might, God might save you. अब ये यू क्या है, सेकंड पर्सन है। अब देखो यू जो है, यू जा रहा है यहाँ पर, अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट है क्या, ऑब्जेक्ट तो नहीं है, जरूरी नहीं है हर बार हमें ऑब्जेक्ट मिले। तो जब भी आपको ऑब्जेक्ट नहीं दिख रहा है तो क्या हो रहा है भाई, संत जो है वो सेड कह रहा है, किसको कह रहा है, मुझे कह रहा होगा ना, संत जो है वो मुझे कह रहे हैं, मतलब सामने वाला कोई सब्जेक्ट नहीं बचा है, तो जो भी बात कही जा रही है वो मेरे लिए कही जा रही है, मी को कही जा रही है। तो यहाँ पर यू जो है वो अंडरस्टूड होगा कि यहाँ पर मी है, और गॉड जो सेव कर रहे हैं तुम्हें कर रहे हैं, तो यू भी क्या है, एक ऑब्जेक्टिव केस में है। तो जब ये ऑब्जेक्टिव केस में है और ये गया जब इसके पास, यहाँ पे हम अंडरस्टूड करेंगे कि मी जो है, यानी जो भी बात कही जा रही है संत के द्वारा वो हमें ही कही जा रही है। तो मी का भी हम मी को, मी ऑब्जेक्टिव केस है, यू को भी हमें ऑब्जेक्टिव में लेना है, तो मी को उठा के हम एज इट इज़ यू की जगह लगा देंगे, ठीक है। सेम ऐसा ही देखो यहाँ पे भी था, अगर मैं कहाँ गया, ये रहा, अगर यहाँ पे मी नहीं लिखा होता तो इसका अर्थ क्या था, अगर ही सेड टू लिखा होता या ही सेड लिखा होता, तो ही सेड के बाद अगर लिखा होता my God you you have cut your finger, तो क्या कहा जा रहा है, किसी के द्वारा आपको ही कहा जा रहा है कि तुमने जो है क्या किया है, कट कर दी है फिंगर, तो मी आपके लिए अंडरस्टूड है। तो यहाँ पे भी मी जो है जो भी संत के द्वारा कही जा रही है वो मुझे ही कही जा रही है, और इस तरह से हम मी को ले लेंगे। अब देखते हैं सेंटेंस बने कैसे हैं हमारे। अब आपका टाइम है ये देखने का कि जितना भी आपने बनाया, समझा, वो कितना समझ में आया, कहाँ गड़बड़ हुई। तो देखो ये सारे सेंटेंस है, आप चेक कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जैसा आपको ठीक लगता है, और आप देखेंगे कि हमने किस तरह से बनाए। His father asked him why he had misbehaved, third form लगा दी। नेक्स्ट था you told me that I might go. Next था Raju asked him if he would go to Jaipur, हमने ही लगाया था, उसके बाद विल का वुड बना दिया था। Next he exclaimed with surprise that I had cut my finger. गड़बड़ हुई होगी, यही हुई होगी, प्रोनाउंस में चेंज होने में हो गई होगी, या टेंस वाइज भी आपका हो सकता है कुछ मिस्टेक हो गई हो। The sant prayed that the God might save me. एक प्रॉब्लम यहाँ आई होगी कि यू को हम कैसे चेंज करें, तो यू जब भी आपको दे रखा हो कि कोई ऑब्जेक्ट नहीं दे रखा है जिससे आपको चेंज करना है, तो आप वहाँ पे अंडरस्टूड हो जाना कि जो भी बात कही जा रही है वो मुझे कही जा रही है, यानी मी होगा, और उसके अकॉर्डिंग आप चेंज कर देना। क्लियर? तो हमारा जो आज का जो है ये कंप्लीट हो गया है, Direct से Indirect बनाना, और इसकी प्रैक्टिस करिएगा, जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपको क्लियर होंगे कंसेप्ट। आज जितने किए होंगे अगर उसमें बिल्कुल भी गलती नहीं है, दैट मीन्स ये है कि आपने जो पढ़ा है वो आपको समझ में आया है, बस आपको इसी तरीके के और सेंटेंसेस लेने हैं और उनको करके देखना है कि कहाँ किस तरह से कौन से चेंजेस होते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में और पढ़ेंगे कोई नया टॉपिक जिसको हम वन शॉट में ही कंप्लीट कर देंगे। अब ऐसा ही करेंगे, जितना हो सकेगा हम वन शॉट या टू शॉट में ही, मतलब दो या एक दो लेक्चर में ही हम किसी टॉपिक को कंप्लीट कर दें। तो हम इसके बाद जो है एक दो ग्रामर के टॉपिक कंप्लीट करके फिर हम अपनी बुक स्टार्ट कर देंगे और बुक को हम ऐसे ही पढ़ने वाले हैं, एक चैप्टर एक दिन में एक क्लास में फिनिश। ठीक है, चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेरी हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। मिलते हैं next time, bye bye, take care.